जाने Rahul Gandhi को क्या हो गया है। Rahul Gandhi एक बार फिर से बात करते करते भाषा की मर्यादा भूल गए। हालाँकि उनके निशाने पर हर हमेशा से पत्रकार रहे हैं। वो पत्रकारों को जब जी करता है बीजेपी वाला, गोदी मीडिया या जो उनका जी करता है वो बोल देते हैं। इस बार उन्होंने एक महिला पत्रकार के लिए जिस शब्द का इस्तेमाल किया है वो हम नहीं बोलना चाहते आपके सामने। लेकिन फिर सवाल है कि एक राष्ट्रीय स्तर का नेता जो अपनी पार्टी का और देश का प्रमुख नेता है, उस नेता के मुंह से किसी पत्रकार के लिए, किसी महिला पत्रकार के लिए एक तरह से अपशब्द का प्रयोग कहिए, ये होना क्या उचित है? और अगर Rahul Gandhi इस तरह की भाषा का इस्तेमाल कर रहे हैं तो चुनावों के बीच कर रहे हैं, इसका क्या मतलब निकाला जाए, ऐसा क्यों हो रहा है? हमारे साथ सहयोगी हैं अभिषेक। हमारे अभिषेक लंबे वक्त से राजनीतिक खबरें करते हैं, राजनीतिक पर परख भी अच्छी रखते हैं। अभिषेक, कोई नेता जब इस तरह की भाषा का इस्तेमाल कर रहा है, इसका क्या मतलब है?
दो ही चीज़ें हो सकती है, या तो ये मतलब बोल ही नहीं पा रहे हैं, जैसे आधातर ज़्यादातर कांग्रेस वाले Hindi नहीं बोल पाते हैं ढंग से, इनको भी यही लग रहा होगा कुछ और बोलना चाह रहे हो, कुछ और निकल गया हो, या तो इनको वो जैसा कहते हैं बीजेपी वाले की हार की हताशा है।
उन्होंने जिस शब्द का इस्तेमाल किया, जिस शब्द का इस्तेमाल किया वो Hindi का शब्द।
ये खींच गए हैं। हाँ, मतलब ये लोग Hindi नहीं बोल पाते ना ढंग से, इनको पता भी नहीं होता कि बोल क्या गए। मणिशंकर अय्यर जैसे कुछ कुछ बोल देते हैं, मोदी के बारे में बोल दिया था। और पत्रकारों से इनकी जो चीड़ है ना, 2019 चुनाव में आपको याद होगा, ये खूब इंटरव्यू दे रहे थे, मंच से उतरते थे, भाई कोई भी चला गया इंटरव्यू दे दिए, सब कह रहे थे Rahul Gandhi बहुत अच्छे, जीते नहीं 19 में। अब इनको आ गया गुस्सा। अभी देखिए
अभिषेक, लेकिन पत्रकार चुनाव थोड़ी जिताएगा आपको, लोग वोट देने चाहिए ना भाई आपको।
इनको तो यही है ना, इनके साथ तो यही दिक्कत हुई ना, ये खूब इंटरव्यू दिए उस समय, उसके बाद इनको लगा यार पत्रकार तो मीडिया हमारा साथ नहीं दे रहे, पहले से खींचे हुए थे ही गोदी मीडिया और क्या क्या कह ही रहे थे। उसके बाद इस बार इनको लगा, इस बार आप देखिए pm modi ने कितने इंटरव्यू दिए,
अभिषेक, दर्शकों हम आपको बता दें कि प्राइम मिनिस्टर ऑफिस की तरफ से, पीएमओ की तरफ से कुल इकहत्तर इंटरव्यू दिए गए हैं। अभिषेक, छोटे अखबार, बड़े अखबार, इंटरनेशनल अखबार, इंटरनेशनल टेलीविजन news channel, देश के राष्ट्रीय टेलीविजन news channel, प्रादेशिक चैनल, साउथ के चैनल, कुल इकहत्तर इंटरव्यू।
सारे छोटे बड़े चैनल
ऐसी खबर है अभिषेक कि जिसने भी रिक्वेस्ट डाला पीएमओ में, और अगर पीएमओ के पास वो समय है तो पीएमओ कॉल करके हर छोटे बड़े आदमी को बुला करके इंटरव्यू प्राइम मिनिस्टर मोदी दे रहे हैं। Rahul Gandhi को ये करने से किसी ने रोका, क्यों नहीं दे रहे हैं?
कर ही नहीं रहे हैं इस बार। पिछली बार भी कर ली, पिछली बार करके उन्होंने लगता है देख लिया कि अब इस बार कोई मतलब नहीं है, इसीलिए अब रैली वैली में जा रहे हैं। लड़ भी कहाँ रहे हैं चुनाव मन से, ये भी तो देखिए आप। अगर ये
अभिषेक, वो रैली आपने, वो बाइट हम लोग सुना देते हैं, पहले बाइट में कहा क्या Rahul Gandhi ने, एक बार सुन लीजिए।
अच्छा, एक नई बात चली है, पता नहीं आपने सुना नहीं सुना इंटरव्यू में।
पूछती है नरेंद्र मोदी जी, आप में इतनी ऊर्जा कहां से आती है, इतनी एनर्जी कहां से आती है? नरेंद्र मोदी जी का जवाब आता है, मैं बायोलॉजिकल नहीं हूं, बायोलॉजिकल नहीं हूं। पता नहीं चीजें कैसे होती हैं, परमात्मा ने मुझे भेजा है और मैं बायोलॉजिकल नहीं हूं, मैं परमात्मा का काम करता हूं, मुझे परमात्मा ने मिशन पे भेजा है।
तो वो कह रहे हैं कि ये जो इनके पास बैठे हैं, ये जो ऐसे लोग हैं, अरे भाई आपको किसने रोका है पत्रकारों को इंटरव्यू देने से? आप भी बुला लीजिए लोगों को, दे दीजिए इंटरव्यू। प्रधानमंत्री से इन तमाम, अभिषेक आपने भी कई इंटरव्यूज देखे होंगे, हमने भी देखे हैं, तम, जिन आ, सवालों को लेकर ये कहा जाता है कि प्रधानमंत्री जवाब नहीं देते हैं, प्रधानमंत्री अनकंफर्टेबल हो जाते हैं, पीएमओ सवालों को हटा देता है, पीएमओ ऑफिस जो है एडिट कर देता है इंटरव्यू को, वैसा कुछ नहीं है। जिसको जो पूछना था, भ्रष्टाचार पर, महंगाई पर, ईडी सीबीआई, जो जो आपका मन करे वो पूछा है लोगों ने। Rahul Gandhi इतनी स्वतंत्रता देंगे पत्रकारों को पूछने?
नहीं, बड़े नेताओं के साथ ये तो होता ही है। आपने देखा होगा इंटरव्यू में सर कि मतलब जो पूछना है वो तय तो बहुत कुछ नहीं होता है ना, बहुत कुछ पहले से तय होता है। ये पब्लिक भी जानती है अब तो कि इंटरव्यू के सवाल बहुत सारे तय होते हैं। बड़े पोस्ट पे ये भी तय होता है कि भैया आपको क्या पूछना है क्या नहीं पूछना है। आम वाला इंटरव्यू बहुत वायरल करते हैं ये लोग। Rahul Gandhi का भी इंटरव्यू आया था तो Rahul Gandhi भी कई सवालों का जवाब नहीं दिए। तो इसका मतलब ये थोड़ी है भाई सामने वाला किसी सवाल पर नहीं बोल रहा है तो आप ये कहो कि वो तो यार सब कुछ स्क्रिप्टेड है पहले से। ये तो तय होता है, पब्लिक भी जानती है। Rahul Gandhi आते हैं, बैठ के इंटरव्यू देते हैं, हेराल्ड पे वो बोलते हैं जल्दी।
अभिषेक, इस पूरे चुनाव में, पूरे चुनाव में देखिए इकहत्तर इंटरव्यू प्राइम मिनिस्टर के हैं, Rahul Gandhi का एक इंटरव्यू नहीं है। एक टिकटैक है, वो एक चैनल के साथ एक टिकटैक है छोटा सा, जो दो या तीन मिनट की बातचीत के बाद वो कहते हैं हटो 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 हटो। अब जब आप खुद हटो हटो कह दोगे दो मिनट तीन मिनट की बातचीत के बाद, आप कैसे घंटों पेशेंस दे करके भाई घंटों घंटों का इंटरव्यू नरेंद्र मोदी ने दिया है टेलीविजन को, और फिर आपने एक राय बना ली है कि ये लोग ऐसे हैं और वैसे हैं और पत्रकारों को गाली निकालना।
मैं भाई सारे सारे चैनलों को पहले था कि कुछ सरकारी चैनल थे उनको कह दिया जाता था सरकार के पक्ष में चला रहा है। अभी ये सारे चैनलों को कह रहे हैं, पब्लिक भी देख रही है कि क्या चल रहा है चैनलों पे, क्या नहीं चल रहा है। ऐसा तो नहीं है कि कांग्रेस समर्थित कोई चैनल ही नहीं है। ये
आप उन्हीं को दे दीजिए, यूट्यूबर्स को दे दीजिए, जिनको पसंद आप करते हैं, जिनको भी पसंद करते हैं, बुला के दे दीजिए इंटरव्यू, किसने रोका है?
मैं बता रहा हूँ आपको, दर्शक ही कमेंट करके बता देंगे कि कांग्रेस समर्थित कौन कौन से चैनल है जो कांग्रेस वाले देखते हैं। और वो चैनल है अगर उस पर भी Rahul Gandhi के का पक्ष नहीं रखा जा रहा है बहुत तरीके से। Rahul Gandhi क्या बोलते हैं, नाम रट रखा है अडानी अंबानी, लिमिटेड चीज़ें एकदम रट रखी है, उसके उससे वो बाहर नहीं जाते हैं।
और आजकल कास्ट सेंसस करते हैं।
हाँ हाँ, आजकल उनको याद आ गया है वो जनगणना वाला। इसका मतलब ये नहीं है कि Rahul Gandhi मतलब जो मतलब राजनीति कर
दरअसल मुझे जैसे अभिषेक, आप rahul gandhi का पूरा कैंपेन जब आप ध्यान से देखिएगा, जब उनकी भाषा जो है वो ऐसा लगता है जैसे इंटरनेट का कोई ट्रोलर नहीं होता है कि गया किसी के टाइमलाइन पर जो बोलना है अपनी भड़ास निकाल दिया, अपनी कुंठा निकाल के चला गया।
हाँ।
अरे भाई, आप नेता हैं, देश के बड़े नेता हैं, हम लोग पेशे से पत्रकार हैं, आपको नहीं पसंद है कोई बात नहीं, आप अपने ही पसंदीदा पत्रकारों को बुला के इंटरव्यू दे दीजिए, कौन रोक रहा है आपको? आपको इस बात से क्यों चिढ़न या कुढ़न होनी चाहिए कि प्रधानमंत्री मोदी लोगों को बुला रहे हैं, इंटरव्यू पे इंटरव्यू दे रहे हैं? आपकी जो टीम में या थिंक टैंक में लोग बैठे हैं, उन लोगों ने आपको ये समझा दिया है कि आप ट्विटर पे ट्वीट कर दो, ट्विटर पे वीडियो डाल दो और उसी से कैंपेन चलना है आपका, तो ये आपका तरीका है, आपको किसी ने नहीं रोका। ये देश में आज़ादी है ना सबकी कि भाई आप अपने तरीके से जिसको चाहिए इंटरव्यू दीजिए, अपने पसंद के लोगों को दीजिए, ना पसंद के लोगों को दीजिए, टेलीविज़न को दीजिए, रेडियो को दीजिए, अखबार को दीजिए। लेकिन सवाल है कि राहुल जी आप नेता बहुत बड़े हैं, लेकिन पत्रकारों को गाली निकालना ये कहाँ से मर्यादित है? आप बार-बार इतने बड़े नेता हैं, कभी प्रधानमंत्री को लेकर आप ऐसी भाषा का इस्तेमाल कर देते हैं जो लगता है कि पता नहीं क्या किसी देश के नेता को ऐसा करना चाहिए। और अब ये पत्रकार हम हमसे क्या दुश्मनी है भाई?
नहीं नहीं, एक बात और है, अभी कल प्रधानमंत्री ने मुजरा शब्द बोला था ना, प्रियंका गांधी की भाषा देखिए, प्रियंका गांधी ने एक बार भी नहीं बोला, बोला प्रधानमंत्री को ये बात शोभा नहीं देती है।
हम्म,
उन्होंने ये तक नहीं बोला कि प्रधानमंत्री ने मुजरा शब्द क्यों इस्तेमाल किया। प्रियंका और राहुल में यही फर्क है।
यही फर्क है। और इसीलिए कांग्रेस के अंदर भी लोग कहते हैं कि राहुल की जगह प्रियंका होनी चाहिए, और इसीलिए एक वर्ग तैयार हो रहा कांग्रेस के अंदर जो चाहता है कि प्रियंका गांधी लीड करें। rahul gandhi ने जो पत्रकारों को लेकर कहा है उस पर आपकी क्या राय है? साथ ही इस पूरे कैंपेन में 2024 के लोकसभा चुनाव में rahul gandhi जिस तरह की बॉडी लैंग्वेज और भाषा का इस्तेमाल कर रहे हैं, क्या ये एक राजनेता के लिए सही है? आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और साथ ही ये बताइए कि rahul gandhi जिस भाषा का इस्तेमाल कर रहे हैं क्या ये सही है, और वो भी पत्रकारों के लिए।